अथ्याए बारा को जानता हूँ ना जाने दे सहित ना जाने दे रहित पर मेश्वर ही जानता है कि स्वर्ग लोग पर उठा लिया गया और ऐसी बाते सुनी जो कहने को नहीं और जिन का मुपर लाना मनुश्य को उचित नहीं ऐसे मनुष्य पर तो मैं घमंड करूंगा परन्तु अपने पर अपनी निर्बलताओं को छोड़ अपने विशे में घमंड ना करूंगा क्योंकि यदि मैं घमंड करना चाहूं भी तो मुर्ख ना हूंगा क्योंकि सच बोलूंगा तो भी रुक जाता हूं ऐसा ना हो कि जैसा कोई मुझे देखता है या मुझे से सुनता है मुझे उससे बढ़ कर समझे और इसलिए कि मैं प्रकाशों की बहुतायत से फूलना जाऊं। ये दूर हो जाए और उसने मुझे से कहा मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता से सिद्ध होती है इसलिए मैं बड़े आनंद से अपनी निर्बलताओं पर घमंड करूंगा कि मसीही की सामर्थ मुझे पर छाया करती रहे इस कारण मैं मसीह के लिए निर्बलताओं और निंदाओं में और दरिद्रता में और उब्द्रवों में और संकटों में प्रसन्न हूं क्योंकि जब मैं निर्बल होता हूं तभी बलवंत होता हूं मैं मुर्क तो बना परन्तु तुम्ही ने मुझसे ये बर्बस करवाया तुम्हे तु मेरी प्रशंसा करनी चाहिए थी क्योंकि यद्दिपी मैं कुछ भी नहीं तो भी उन बड़े से बड़े प्रेरितों से किसी बात में कम नहीं हूँ प्रेरित के लक्षन भी तुम्हारे बीच सब प्रकार के धीरच सहित चिन्नों और अधभुत कामों और सामर्थ के कामों में दिखाए गए तुम कौन सी बात में और कलीसिया से कम थे केवल इस में कि मैंने तुम पर अपना भार ना रखा मेरा ये अन्याएक शमा करो देखो मैं तीसरी बार तुम्हारे पास आने को तयार हूँ और मैं तुम पर कोई भार ना रखूंगा क्योंकि मैं तुम्हारी संपत्ती नहीं वरन तुम ही को चाहता हूं क्योंकि लड़के बालों को माता पिता के लिए धन बटोरना ना चाहिए पर माता पिता को लड़के बालों के लिए मैं तुम्हारी आत्माओं के लिए बहुत आनंद से खर्च करूँगा वरन आप भी खर्च हो जाऊंगा क्या जितना बढ़कर मैं तुम से प्रेम रखता हूं उतना ही खट कर तुम मुझ से प्रेम रखोगे ऐसा हो सकता है कि मैंने तुम पर बोज नहीं डाला परंतु चतुराई से तुम्हें धोखा देकर फसा लिया भला जिने मैंने तुम्हारे पास भेजा क्या उनमें से किसी के द्वारा मैंने च्छल करके तुम से कुछ ले लिया मैंने तितुस को समझा कर उसके साथ उस भाई को भेजा तो क्या तितुस ने छल करके तुमसे कुछ लिया? क्या हम एक ही आत्मा के चलाए न चले? क्या एक ही लीक पर न चले? तुम अभी तक समझ रहे होगे कि हम तुम्हारे सामने प्रत्युत्तर दे रहे हैं हम तो परमेश्वर को उपस्थित जानकर मसीह हमें बोलते हैं और हे प्रियो सब बातें तुम्हारी उन्नती ही के लिए कहते हैं क्योंकि मुझे डर है कहीं ऐसा ना हो कि मैं आकर जैसा चाहता हूं वैसे तुम्हें ना पाँ और मुझे भी जैसा तुम नहीं चाहते वैसा ही पाओ कि तुम में जगडा, डाह, क्रोद, विरोद, इर्शा, चुगली अभिमान और बखेड़े और मेरा परमेश्वर कहीं मेरे भिर से तुम्हारे यहां आने पर दबाव डाले और मुझे बहुतों के लिए फिर शोग करना पड़े जिन्होंने पहले पाप किया था और उस कंदे काम और व्यभिचार और लुच्पन से जो उन्होंने किया मन नहीं फिराया